महामारी के बढ़ते मामलों के बीच विपक्ष लगातार सरकार को चेता रहा है लेकिन सरकार विपक्ष के सुनने को तयार नहीं है जिसका खाम्याजा अज देश भुगत रहा है जब हर तरफ अफरा तफरी है ऐसे वक्त में पूर्फ कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांथ तो वहीं कई राज्यों में वैक्सिन की कमी इस बीच चरमराई विवस्था को लेकर कॉंग्रेस अंसेत राहूल गांधी लगातार मोधी सरकार पर निशाना साथ रहे हैं राहूल गांधी के मोधी सरकार के खिलाब तेबरों में आक्रमक्ता देखी जा रही है बदवार को राहूल गांधी ने एक बार फिर सरकार के खिलाब ट्विटर के जरीए मोर्चा खुलते हुए इसे अंधा सिस्टम परार दिया उन्होंने अपने ताजा ट्विट पे लिखा एक दूसरे की साहिता करते आम जंद दिखाते हैं कि किसी का दिल छूने के लिए हाथ छूने की जरूरत नहीं मदद का हाथ बढ़ाते चलो इस अंधे सिस्टम का सच दिखाते चलो इससे पहले भी राहूल गांधी कोविट के हालात को लेकर मोधी सरकार का घेराव करते रहे हैं हाली में उन्होंने देश में सभी को मुफ्त वैक्सीन देने की वकालत की थी और इन हालात पे सेंटरल विस्टा पर योजना के काम जारी करने पर भी सवाल उठाए थे बुदवार को सौस्पत्राले की ओड़ से जारी आकड़ों के बताबिक बीते 24 घंटे पे देश पे करोना के 3,60,969 के सामने आये हैं नयके इसके बाद देश पे कुल संख्रितों के कुल संख्य एक करोड उनासी लाग सतानवे हजाद दोसो सट सट हो गई है 24 घंटे के अंदर करोना से 3,293 लोगों ने दम तोड़ा इसके बाद बहुत का आकड़ा 2,1187 पहुच गया ऐसा पहली बार हुआ है कि 24 घंटे के अंदर 3,00,000 से ज्यादा लोगों की मौत हुई है बारत पे अ 14,88,37,366 लोगों को करोना का ठीका लग चुका है जबकि 24 घंटे में 25,56,182 लोगों को करोना का ठीका लगा डीबी लाइप की रिपोर्ट